हेलो दोस्तों मेरे नाम है सागर और आप देख रहे हैं All Exams Hub चैनल दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कानपुर युनिवसिटी से आपके लिए Teaching Vacancies और दोस्तों यहां पर आपके लिए Non Teaching Vacancies भी जारी की गई हैं यहां से तीन बड़े Notification आए हुए हैं हो सकता है आप लोगों ने इसके बारे में वीडियो अलड़ी देख लिया हो लेकिन मैं आज के इस वीडियो में आपको तीनो ही Notification के बारे में बताऊंगा आज के इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा Regular Teaching Positions, Non Teaching Positions और साथी यहां पर Self Finance में Teaching Positions की Vacancies आई हुई हैं काफी Important Vacancies है और काफी टाइम बाद इतनी बड़ी Vacancies कानपुर उन्वेस्टी के तरफ से आ रही है कानपुर उन्वेस्टी दोस्तों यह एक State University है जिसकों की छत्रपती साहुजी महराज उन्वेस्टी कहा जाता है और यहां पर हम directly आपको लेकर के चलते हैं इनके Notifications की तरफ आपको बताएंगे कैसे आपको यहां पर application करना है application कबसे start होगा और बाकी जो भी जनकारी है सब आपको इस वीडियो में एंट तक मिल जाएगी तो वीडियो को ध्यान साइट तक जरूर देखिएगा तो चलिए अब start करते हैं आज का ये वीडियो तो दोस्तों यहां पर जब आप इस website पर visit करते हैं तो यहां पर left side में आपको useful link में यहां पर देखने को मिलेगा recruitment इस पर click करिए क्लिक करते ही सबसे पहला आपको यहां पर यह link आपको देखने को जो मिल जाएगा यहां पर लिखा हुआ है recruitment notice for various teaching non teaching post और यहां पर आप देखेंगे सबसे पहले यहां पर एक advertisement है यह general advertisement है इसके बाद आपको देखने को मिलेगा non teaching self finance post teaching self finance post and regular teaching post यह तीनों ही notification है सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ जो regular teaching positions है उसका notification तो यह आप देख रहे हैं यह regular non teaching position का notification है इसमें update देख सकते हैं साथ तारिक को notification जारी किया गया है vacancies देख लिजे यहां पर professor, associate professor और assistant professor तीनों के लिए vacancies निकाले गई है categorization आपके सामने दिया हुआ है और यहां पर इसमें देखेंगे सबसे पहला जो subject है वो है English and modern European and other foreign languages इसमें आपको professor की एक vacancy देखने को मिल रही है और associate professor की one vacancy इसी तरह से bio technology में one vacancy है और law में आपको यहां पर professor में one vacancy मिल रही है और assistant professor में एक vacancy सबी जेगे पर एक vacancy ही आपको mostly देखने को मिलेगी और यहां पर आप देखेंगे education और education training में अगर आप देखते हैं यहां पर प्रॉफेसर में one है और associate professor में आपको one vacancy देखने को मिल रही है और professor में आपको दो vacancy मिल रही है एक UR में है और एक OBC में है तो इस तरह से आप सभी vacancies को देख सकते हैं Lifelong Learning and Extension में vacancy available है और यहाँ पर regular में सिफ इतने ही विशे है SFS में आपको काफी सारे विशे देखने को मिलेंगे अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर आपको application कैसे करना है और qualification आप जानते हैं कि क्या रहेगी Assistant Professor के लिए UGC Regulation 2018 के according ही यहाँ पर selection किया जाना है तो आपको पता है कई बार हम बता चुके हैं आपके पास UGC Net होना चाहिए साथ ही आपके पास PG में 55% marks होने चाहिए और जिन लोगों का Regulation 2009 और 2016 के अंडर में PhD हुआ है को यहाँ पर UGC Net की जूरत नहीं होगी वो directly based on PhD भी यहाँ पर application कर सकते हैं तो फिलाल यहाँ पर जो start date है वो है 10 मार्ट से जो भी तीनो नोटिफिकेशन में date जो है वो 10 मार्ट से start हो रही है और application का time आपको 30 अपरेल तक दिया जा रहा है यानि कि लगबग डेड़ महीने से जादा का समय आपको दिया जा रहा है बस एक चोटा से डिफरेंस यह है कि regular post में आपको hard copy में भी अपने documents को भेजना है application fees जो है आपकी वो 25 रुपे रहेगी for general candidate and I think OBC और EWS के लिए and 2000 rupees fees रखी गई है SC और ST candidates only ठीक है तो यह सारी चीज़ें यहाँ पर clear है इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके बाद जो आपके कुछ certificate होते हैं कि आपका OBC non criminal certificate हो गया ठीक है और आपका EW certificate हो गया तो इसके बारे में उन्होंने कहा है कि यह जो certificate है वो आपके 1 October 2023 के बाद के बने हुए होने चाहिए अब यहाँ पर देख लिए important dates आ गए है date of opening online application 10 March then date of closing 30 April last date of racing hard copy 7 May then date of return test for assistant professor tentative तो यहाँ पर आपका test भी लिया जाएगा एक साथ से लेकर के I think July में आपका test होना है tentative date है अभी यह date confirm नहीं है और interview की date भी आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग अगस्त में यहाँ पर शो कर रहे हैं एक अगस्ते पाच अगस्त के बीच में ठीक है अब यहाँ पर आपका syllabus क्या रहेगा सबसे important बात आती है कि आपकी exam का syllabus क्या होगा तो exam का syllabus आपका जो net गेट का जो आपका syllabus होता है वही आपका syllabus रखा गया है ठीक है तो यह आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपका बनेगा यह आप देखेंगे assistant professor के लिए सेफ और सिफ assistant professor post के लिए ही यहाँ पर test होगा और basic academic score and API score आपका 30 रहेगा minimum for teaching assistant professor के लिए written test में आपका 40 marks का paper आपका रखा जाएगा और interview जो आपका होगा वो total यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना है इसमें दो तरह से इसको divide किया गया है जिसमें कि आपका interview का 10 marks है और assessment of teaching skills presentation to assess teaching skills in class and ability to take online class on computer इसको भी चेक किया जाएगा इसके लिए आपको 20 marks दिये जाएंगे और यह दिखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं syllabus के बारे में उन्होंने कहाया कि इसके लाब आपको कोई भी चीज एक्स्टा नहीं पढ़नी है नेट का जो आपका syllabus है और गेट का syllabus है बस वही आपको पढ़ना है उसी के base पर आपके questions आएंगे तो यह हो गए आपका first notification, second notification पर चलते हैं, second notification है दोस्तों आपका यह है for non-teaching positions non-teaching positions में भी काफी सारी vacancies हैं और यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपको junior network administrator की vacancy देखने को मिल रही है और यहाँ पर payout भी उन्होंने बता हुआ है कि आपका remuneration range जो रहेगी वो 25,000 से 35,000 के बीच में रहेगी essential qualification आपके सामने है तो मैं यहाँ पर एक qualification आपको पढ़के नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो और लंबा हो चुका है और वीडियो और लंबा होने वाला है क्योंकि अभी एक notification बाकी है तो इसको आपको खुद से देखना होगा मैं आपको post बता दे रहा हूँ कौन कौन सी है hardware support technician और इसके बाद है technical assistant school of engineering and technology इसके बाद है school of basic sciences इसमें one post है इसके बाद आप देखेंगे data entry operator इसमें भी आपके लिए one post अवेलबल है training and placement officer इसमें भी one post अवेलबल है इसके बाद आप देखेंगे instructor की vacancy है laboratory technician, x-ray technician, junior, establishment officer इसके बाद आप देखेंगे जो university के constituent colleges है उनमें भी vacancies रखी गई है और काफी सारी vacancies इसमें भी है जिसमें के आप देखेंगे lab assistant की four post है ठीक है और college का नाम भी आपे mention किया गया है कि कहाँ पर यह college है और यहाँ पर आप देखेंगे physics में one post है chemistry में one है जुलाजी, botany, remuneration ranges जो रहेंगी वो यहाँ पर 15,000 से 20,000 रुपे रखे गई है इसी तरह से यहाँ पर भी same post है और इस college में भी same post बताई गई है बस तीनों colleges अलग-अलग है और यहाँ पर भी जो application है वो दस मार्स से start हो रहा है तीस अपर तक application करना है offline आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है क्योंकि offline के बारे मिनों नहीं कोई जानकरी नहीं दी है 1000 रुपे फीस है और 700 रुपे SCST के लिए फीस रखे गई है ठीक है बाकी यहाँ पर कोई भी information इसके लावा नहीं है और यहाँ पर आप देखेंगे date of return test और skill test या फिर interview जो भ पाता चल पाएगा अब आ जाते हैं याप पर self finance scheme के अंडर में जो आपकी post है सबसे ज़्यादा vacancies आपको यहीं पर देखने को मिलेंगी जिसमें आप देखेंगे vacancy for the post of assistant professor and guest faculty दो तरह कि यहाँ पर पोस्ट है सबसे पहले आप देखेंगे physical education में आपर guest faculty में तीन positions है mathematics में आप देखेंगे तीन vacancy है system professor geography में one है chemistry में one है then hindu studies में one one vacancy है इसके बाद आप आप आजाते है school of health sciences में दो दो vacancy है फिर है computer science and engineering इसमें eight and two vacancies computer application में one vacancy interior design में one and one vacancy law में आपको four and two vacancies then इसके बाद आपका जाता है हिंदी हिंदी में one vacancy है guest faculty की Sanskrit की one vacancy general German की one vacancy है agriculture horticulture में three vacancies है इसके बाद आप देखेंगे कर्मकार्ड में one astrology में one और इसके बाद आप देखेंगे यह सभी subject में आपको एक-एक vacancy देखने हो मिल रही है geography, English, maths, commerce, computer application, Hindi, military studies, particle science, social science, zoology, management, commerce, mathematics, इसके बाद आप देखेंगे और इस साइड में आप देखेंगे किन colleges के लिए vacancy है यह भी इन्होंने left side में categorize किया हुआ है इसके बाद आप देखेंगे government degree college जो घाटमपूर है यहाँ पर principal की भी vacancy available है इसी बाद हिंदी की है history की है और बाकी फिर आप देखेंगे line से फिर के कानपूर में है तो काफी सारी vacancies यहां से आई हुई है यहाँ पर आपको payout के बारे में भी नीचे बतायागा है कि principal for constituent degree college के लिए 40-60,000 रुपे payment आपको मिलेगा और assistant professor के लिए 30,000 से 50,000 रुपे के बीच में आपकी payment रहेगी ठीक बाकी जानकारी के लिए आप इन जो points है यहाँ पर point number 3, 4 इनको आप थोड़ा ध्यान से पढ़ लिजे डेट आप देख सकते हैं 10 मार्स से 30 अपरेल है और fees यहाँ पर 25,000 रुपे for general and OBC and AWS के लिए और 2000 रुपे SCST candidates के लिए और यहाँ पर आपको कोई भी hard copy नहीं भीजनी है hard copy के बारे में आपकोई भी जानकार की गई है वो है एक तारीक से लिखर के साथ तारीक जून में और interview schedule आपका होगा 15 से 20 जून के बीच में ओके और यहाँ पर आपको लिखा है कि documents required to be submitted online with online application तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि online आपको कौन-कौन से document लगाने हैं इनकी जानकारी points में दी गई है इसी तरह से पिछले वाले notification में भी दी हुई है तो इस तीनो notification आपको बहुत ध्यान से पढ़ने हैं application करने से पहले जिससे कि किसी भी तरह की कोई गलती ना होने पाए और आपके सामने फिर से एक चार्ट है जिस तरह से मैंने आपको पहले notification में दिखाया था कि यहाँ पर basic API score 30 रहेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फिर से इन्होंने से syllabus की बात किया है तो यहाँ पर net और gate का जो आपका syllabus होगा उसी base पर आपका paper बनाया जाएगा और बाकी तो यह नीचे आप देख सकते हैं कि आपका यह जो API के लिए जो टेबल होती है वो आपके सामने आप पर दी गई है अब बात आती है application क्यासे करना है तो application के लिए अभी यहाँ पर कोई भी link प्रोवाइड नहीं किया गया है ओके वैसे इन्होंने notification में लिखा है कि 10 तारिक से application स्टार्ट होना है ठीक है लेकिन आज 11 तारिक हो चुकी है अभी फिलाल कोई यहाँ पर हमें link नह नहीं होना है और जैसे ही start होगा हम आपको हमारे telegram channel पर update जरूर करेंगे और यह तीनों notification आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएंगे साथ ही whatsapp channel पर भी मिल जाएंगे तो जो भी लोग interested है apply करिएगा और जैसे ही इसका application start होगा तो हो सकता है कि हम उसके उपर अलग से video भी बना दें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में मिलते हैं किसे अगले वीडियो में तब तक के लिए take care and जैन